तो कैसे भाई सारे को नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए और क्या क्या चीज़ें आपको चेक करनी चाहिए जब भी आप कोई सेकंड हैंड गाड़ी किसी डीलर से या किसी इंडिविजुअल जैसे आपने O L X O L X पे देखी एंड तब आप गाड़ी इंस्पेक्शन करने जा रहे हो और तब आप देख रहे हो कि आ, ये गाड़ी में क्या दिक्कत है क्या नहीं। एंड मतलब एक लेमैन टर्म्स में सबको समझ नहीं आती कि ये ये दिक्कत हो सकती है। तो मैं आपको एक छोटी सी वीडियो में जहाँ तक मैंने सीखा है कार्स के बारे में एंड इन सब के बारे में जहाँ तक मुझे पता है कि क्या क्या चीज़ें मेरे हिसाब से चेक कर लेनी चाहिए जब भी आप सेकेंड हैंड कार मार्केट में लेने जाएँ कहीं से भी, चाहे वो कहीं से भी हो, चाहे आप किसी उसी से ही ले रहे हो डीलर से ही, जैसे ह्युंडई से हो गया या मारुति से हो गया, वो डीलर्स अलग होते हैं, एक कार्स के डीलर्स होते हैं। देखो भाई, उनमें बहुत ज़्यादा फ्रॉड होता है जो कार्स के डीलर्स होते हैं, उनमें यार मेरे को लगता है कि वहाँ से थोड़ा दिक्कत है, लेकिन वैसे अच्छे भी डीलर्स हैं वहाँ पर, लेकिन बहुत सारे वहाँ पर फ्रॉड भी हो जाते हैं लोगों के साथ। तो चलो आप वीडियो स्टार्ट करते हैं अपनी कि आपको क्या क्या चीज़ें कंसिडर करनी चाहिए। तो आप देखते हो कि आपको एक कार मिल रही है सत्तर हज़ार चली हुई, ठीक है? तो आप कैसे चेक करोगे कि कुछ कुछ पॉइंट्स की वो जेन्युइन सत्तर हज़ार चली है कि नहीं? पहला तो आप कह सकते हो कि इसका सर्विस रिकॉर्ड है कि नहीं। नॉर्मली गाड़ियों का जो भी डीलर्स के पास होती है सर्विस रिकॉर्ड नहीं मिलेगा आपको। तो थोड़ी बहुत चीज़ें जो आप चेक कर सकते हो, फर्स्टली आप इधर देख सकते हो, जैसे मेरे में आप ये देखोगे, ये जो मार्क्स हैं, ये ये एलिमिनेशन जो आती है, पता लग आपको अगर आपको पता लगाना है कि ये मीटर बैक है कि नहीं, तो सबसे पहले तो आप ये देखो, अगर ये मिट गए हैं, ये सब चले गए हैं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा यूजेज है, यहाँ पर हाथ रखते हैं लोग तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा यूजेज है, तो आपको पता लग जाएगा डोर से ही। तो अभी तो मेरा डोर तो बहुत साफ़ है क्योंकि मेरी गाड़ी जेन्युइन पच्चीस छब्बीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है, लेकिन अगर मैं इसको ही सत्तर अस्सी के अराउंड देखूँगा तो यहाँ पर ये बैठ जाएगा थोड़ा सा, ये थोड़े मिटने लग जाएंगे। तो इन सब से आपको पता लग जाता है कि आ, मतलब गाड़ी सत्तर अस्सी चली है कि नहीं। अब जैसे आज मैं कह देता हूँ मेरी गाड़ी आ, लाख किलोमीटर चल चुकी है और मैं मीटर बैक करके उसको पचपन हज़ार किसी को बेच रहा हूँ, तो ये सब मिटा मिलेगा लाख की गाड़ी में, यह बैठे हुए मिलेंगे, ठीक है। और दूसरा आ जाता है सीट्स का। अगर आपको सीट्स बैठी हुई मिल गई भाई कि मतलब बहुत ज़्यादा बैठी हुई है, तो तो आप ये मान जाओ कि गाड़ी बहुत चल रखी है ये बहुत ज़्यादा। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, सीट्स भी बदल जाती हैं यार, सीट्स का क्या है, ये बदल दो, सब बदल दो, फोम बदल दो, कुछ भी कर लो, सीट्स ही उतार के दूसरी लगा दो, तो इतना किसी को ऐसे पता नहीं लगेगा। तो ये तो देखो आप देख सकते हो, लेकिन नॉर्मली मेरे को लगता है कि ये वाला पॉइंट एक इनवैलिड ही हो जाता है क्योंकि लोग इसको चेंज ही करा लेते हैं, चाहे इंडिविजुअल हो चाहे डीलर हो, ठीक है। आप यहाँ से भी पता लगा सकते हो पेडल्स से, अगर ये पेडल्स घिसे हुए हैं भाई, अगर ये पेडल्स घिस गए हैं तो गाड़ी खूब चल चुकी है, क्योंकि 50-70 तक भी ये पेडल्स ऐसे नहीं घिसते, थोड़े थोड़े बिल्कुल हल्के हल्के माइनर माइनर से घिस जाएंगे, लेकिन लाख तक, लाख, एक लाख दस, एक लाख बीस पे यहाँ से ना आप ये मान के चलो इतना पार्ट इनका घिस जाता है।
ठीक है, क्योंकि लोग यहीं से ही अपना रेस पे ऐसे प्रेस करते हैं, पूरा भी पैर रखते हैं, लेकिन नॉर्मली यहाँ पर आप देखना, यहाँ पर ब्रेक में भी यहाँ पर क्लच तो आपको पूरा मिटा हुआ मिल जाएगा, क्योंकि क्लच तो बंदा पूरा ही दबाता है। यहाँ से आपको मेनली देखना, देखो मेरा यहाँ से बिल्कुल साफ है, क्योंकि अभी मेरी छब्बीस सत्ताईस हज़ार किलोमीटर ही गाड़ी चली है, तो ये आपको साफ मिल जाएगा, ठीक है। ये सब आप पॉइंट्स देख सकते हो कि ये पेडल्स का देख सकते हो, ये बैठा है कि नहीं, फोम बैठा है कि नहीं, ये मिट गए हैं कि नहीं मिट गए हैं, इल्यूमिनेशंस, तो आप इनसे पता लगा सकते हो, ठीक है। आगे आप जा सकते हो, अगर आप कोई बंदा आपको कहता है कि ये गाड़ी अस्सी नब्बे चली हुई है, कोई भी, अगर आपको इन सेंस मिल जाती है सत्तर हज़ार किलोमीटर चली हुई है, ठीक है, तो और आप ये देखते हो कि हाँ भाई इसके टायर भी नए हैं, सब कुछ नया है, सब बढ़िया सा लग रहा है, तो पहले तो आप ना यहाँ पर टायर की मैन्युफैक्चरिंग डेट देख लो, ठीक है, कब टायर ये बना है, कब ये इसका वारंटी वारंटी में भी आते हैं भाई अब टायर, तो तो उससे आपको पता लग जाएगा कि क्या है। अब ये गाड़ी जो मेरी जेन्युइनली है, मेरी गाड़ी मांगेगी टायर शायद पैंतालीस पचास, लास्ट पैंता मतलब लास्ट पचास में मेरे को इसके टायर चेंज कराने ही पड़ेंगे। अब जैसे मेरी गाड़ी पचास चल गई और मैंने अब आपको मीटर बैक करके दे दिया पच्चीस कि भैया ये पच्चीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है और टायर लगे हुए हैं नए, तो समझ जाना कि भाई ये चल रहा है झोल, क्योंकि पच्चीस हज़ार पे कोई भी गाड़ी टायर नहीं मांगती, ठीक है, कोई भी गाड़ी टायर नहीं मांगेगी पच्चीस हज़ार पे, इन अ सेंस कि अगर किसी ने टायर ही बदलवा दिया, कि अगर कोई शौक है जिसने अलॉय लगवाने सोलह इंच की लगवा दिए, मैंने भाई ऐसे चला दी थी पच्चीस तीस के अराउंड और उसके बाद मैंने ये चेंज कराया तो पच्चीस तीस ये वाले टायर चले गए, तो आप थोड़ा बहुत मतलब लग सकता है कि हाँ हो सकता है, ठीक है। एंड अगली चीज़ आ जाती है रीपेंटेड या पार्ट रिप्लेस्ड। एक्सीडेंटल का बहुत ज़्यादा चक्कर होता है यार कि एक्सीडेंटल तो नहीं है गाड़ी, तो उसके लिए आप चेक करने के लिए आप ये चेक कर सकते हो कि जो जो पार्ट अगर एक्सीडेंट में चेंज होगा तो पहली बात तो वो अब जैसे डिक्की चेंज हो गई, मान लो डिक्की चेंज हो गई है, अब ये डिग्गी चेंज हो गई, आपको कैसे पता लगेगा? पहले तो आप ये देख सकते हो मेरी डिग्गी आज तक नहीं खुली, तो देखो अगर कोई बंदा डिग्गी लगाएगा तो वो पहले डिग्गी का ये करके एंड ये वाला नट तो गाड़ी में ही वापस ही लगाएगा ना, तो ये वाले नट पे देखना अगर आपको निशान मिल जाते हैं कि टाइट किया हुआ है, खोला है, टाइट किया है, तो यहाँ से पता लग जाता है। जैसे टायर तो लोगों के खुलते रहते हैं, तो देखो यहाँ पर निशान है, यहाँ पर एक भी निशान नहीं है। मैं आपको इसको साफ भी करके दिखा देता हूँ, देख लो यहाँ पर एक निशान नहीं है क्योंकि मेरी डिग्गी आज तक खुली ही नहीं है, डिग्गी पूरा सब कुछ नॉर्मल है।
ठीक है? एंड अगर आपको गाड़ी में छोटे मोटे डेंट्स वगैरह या ये सब मिल जाते हैं तो वो देखो, वो तो नॉर्मल है, चलती है गाड़ी, लग जाता है डेंट्स। और अगर उस डेंट पे आपको ये मिलता है, रीपेंटिंग मिलती है, तो उसमें भी आप इतना मतलब कोई बड़ा क्वेश्चन नहीं है, वो हो सकता है। क्योंकि देखो, अगर मैं किसी डीलर को इन सेंस बेच देता हूँ ये गाड़ी और उसके बाद वो इस पर थोड़ी सी फिनिशिंग करा देता है, ठीक है, आपको पता लग जाएगा, चलो ठीक है। अगर आपका ये पूरा का पूरा पेंटेड है, ये पूरा पार्ट ही पेंटेड है, ये पूरा बोनट पेंटेड है, तो तो आप समझ जाओ कि हो सकता है या एक्सीडेंटल हो, हो सकता है क्या होगी मेरे हिसाब से तो। लेकिन अगर ये थोड़ा सा पार्ट पेंटेड है, फिनिशिंग हो रखी है, तो तो ये तो इसको नहीं मानते आप कि वो रखा है। ये तो कभी-कभी कोई भी कर देता है। अगर आप जैसे जाओ, मैं सर्विस कराने जा रहा हूँ, मैं उसको कहूँगा डीलर को, भाई ये मेरे को गंदा लग रहा है, ये आप ना थोड़ा सा इस पर डेंटिंग पेंटिंग कर दो, बॉडी शॉप पे भेज के, वो थोड़ा सा करके दे देगा। तो ये तो चलता रहता है, लोग करा लेते हैं, थोड़ा बहुत तो करा लेते हैं। जैसे आप पूरा पैनल मत कराया करो कभी भी, क्योंकि वो तो डेप्रिसिएशन खा जाती है पूरी गाड़ी फिर, ठीक है। एंड ये सब आप पार्ट्स चेक कर सकते हो, ठीक है। एंड अगला आप चेक कर सकते हो ये खोल के रबर्स, ये रबर्स आप खोल के देखना, यहाँ पर ना रोबोटिक वो होते हैं, प्रिंट्स होते हैं, जो ना जैसे प्लांट में गाड़ी बन रही होती है तो वो रोबोटिक प्रिंट्स मारते हैं इसमें एक तरीके से। ये देखो, ये रहा, ये दिख रहा है, ये रोबोटिक प्रिंट्स लग रखे हैं गाड़ी में। देखो अगर ये पहली बात तो अगर इनकी शेप नॉर्मल नहीं है, गोल गोल से होते हैं ये, अगर इनकी शेप नॉर्मल नहीं है या इनकी कुछ है यार कि नॉर्मल उसमें अलाइनमेंट में नहीं है, क्योंकि रोबोटिक तो बिल्कुल अलाइनमेंट में ही बनाएगा। एंड मतलब आपको थोड़े अनइवन लग रहे हैं, मतलब एक थोड़े अलग शेप का है, दूसरा थोड़े अलग शेप का है, एक पे थोड़ा सा डेंट है, तो ये मान के चलो कि ये गाड़ी का हुआ है भारी एक्सीडेंट, क्योंकि यहाँ से कभी गाड़ी लग नहीं सकती, अंदर से किसी गाड़ी पे डेंट कैसे आ जाएगा, यहाँ पर तो कभी भी डेंट आएगा नहीं, है ना, बाहर बाहर आएगा डेंट। अगर ये वाला पार्ट रीपेंटेड हुआ तो मान लो भैया इस गाड़ी का हुआ है भारी एक्सीडेंट, ये चेंज हुआ है या ये चेंज हुआ है इसका पूरा, या तो इसमें कुछ अड़ी है अड़ी है, कुछ भी आप कह सकते हो। एंड अगला, अगर आपको ये पता लगाना है कि गाड़ी के दरवाजे चेंज है कि नहीं, तो पहली बात तो आप ये वाले मत देखा करो, ठीक है, मतलब आप ये भी देख सकते हो, लेकिन जो गाड़ी में अलाइंड होते हैं ना, जो नट खुल के गाड़ी में वापस ही लगने हैं, जैसे कि ये वाला, आप ये वाला नट देख लो एक बार में, तो ये भी खुला है, या तो अब उससे आप ये क्वेश्चन पूछ सकते हो कि भाई ये खुला है कि ये ऐसे ही है, क्या सिस्टम है इसके साथ, तो ये आपके क्वेश्चन अराइज कर सकता है। क्योंकि देखो दरवाजे बिल्कुल खोल के साइड तो कोई नहीं रखवाता, दरवाजे के ये खुलवा देता, गत्ते खुलवा देता है, गत्ते खुलवा के अगर कोई कुछ भी काम कराना है छोटा मोटा तो गत्ते खुलते हैं, दरवाजे तो किसी के भी गाड़ी के नहीं खुलते, ठीक है। एंड अब कुछ लोग कहते हैं आप उससे भी चेक कर सकते हो कि रस्ट खा रही है गाड़ी की नहीं खा रही। अब जैसे मैं इसका बताऊँ टाटा का, ये गाड़ियाँ बहुत जल्दी रस्ट खाती हैं। टाटा का लोहा सबसे ज़्यादा भारी है और सबसे ज़्यादा रस्ट यही खाता है, ठीक है। वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले तो इनका क्रोम पार्ट देख लो, यहाँ पर रस्ट ये देखो ब्लैक आउट हो चुका है, 25-30 गाड़ी, दो साल ही हुई है गाड़ी को तब भी। एंड <clears throat> ये देखो नीचे यहाँ भी रस्टिंग आ चुकी है। तो आप इस रस्ट से तो आप पता नहीं लगा सकते कि वो कैसा है कैसा नहीं, वो आपको ऐसे नहीं पता लगेगा। तो ये तो पार्ट आप मैं नहीं मानता। कुछ लोग कहते हैं कि रस्टिंग से पता लग सकता है, यार कैसे पता लग जाएगा, यहाँ मेरे यहाँ तो फरीदाबाद का पानी खा रहा है इतना, तो रस्ट तो थोड़ा बहुत जल, गाड़ी जल्दी ही खाएगी। और स्पेशली ये टाटा की गाड़ी है, लोहा इतना भारी डालते हैं वो लोग, तो ये तो रस्ट खाएगी खाएगी। तो ये वाला पार्ट भी आप कैंसिल आउट कर दो कि ये भी चेक करना, क्योंकि बहुत गाड़ियाँ जल्दी रस्ट खा जाती हैं, बहुत गाड़ियाँ बहुत टाइम बाद रस्ट खाती हैं। एंड अगला आप चेक कर सकते हो जो कि यहाँ पर है, ये देखो, ये आपको नेल्स के मार्क्स दिख रहे हैं, ठीक है। ये देखो, मैं साफ करता हूँ, मिट्टी है बहुत इस पर। देखो नेल्स के मार्क्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है। अगर इस पे नेल्स के मार्क्स बहुत ज़्यादा हैं कि मतलब पूरा भर रखा है, तो गाड़ी बहुत ज़्यादा चल चुकी है, क्योंकि यहीं से लोग ऐसे करके खोलते हैं दरवाज़ा, एंड इस पे बहुत ज़्यादा मार्क्स आ जाते हैं, ठीक है। ये देखो, अगर किसी बंदे ने पीपीएफ करा रखी होगी गाड़ी पे तो तो बिल्कुल ही साफ सुथरी गाड़ी होगी, तो आप पता नहीं लगा सकते, ये पार्ट फिर कट हो जाता है अगर किसी बंदे ने पीपीएफ करा रखी है तो। यहाँ से लेकिन आपको पता लग जाता है। मैंने जैसे पीपीएफ नहीं करा रही, कहीं नॉर्मली लोग ज़्यादातर नहीं कराते, सत्तर अस्सी परसेंट लोग पीपीएफ अगर छोड़ भी देते हैं, क्योंकि अगर उनको बेचनी वेचनी होती है तो ज़्यादा टाइम। तो ये देखो, यहाँ आपको ये रहा, नेल्स के मार्क्स दिख जाएंगे। जैसे पच्चीस तीस पे आप आइडिया लगा लो ये है, और पचास साठ पे इसकी इसी का डबल हो जाएगा, ठीक है। तो आप इससे आइडिया लगा लो, एक रफ आइडिया आपको मिल जाएगा। मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ, तो ये आपको कुछ रफ आइडिया मिल जाएगा। एंड अगर आपको ये भी पता लगाना है कि ये जेन्युइन चली है कि नहीं, तो आप इंजन बे खोल के इसकी वो आ, ये सुन सकते हो कि क्या क्या इसमें आवाज़ें आ रही हैं, क्या क्या नहीं आ रही, तो इससे भी आप पता लगा सकते हो, ठीक है, कि इंजन की क्या लाइफ है क्या नहीं। एंड हाँ, एक बहुत सही चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जो मैंने आई टेन, अब मेरे पास पहले आई टेन थी, उसके साथ हो रहा था, तब मैंने ये चीज़ सीखी थी कि ये क्या होती है। देखो भाई, गाड़ी अगर आपको कोई गाड़ी मिले तो पहले तो आप उसको स्टार्ट करके रख दो, पहले थोड़ी देर आइडल करने दो, एंड उसके बाद पहले तो आप गाड़ी को आइडल करने दो, ठीक है। उसके बाद आ देखो, अब जैसे मैंने तो ये नॉर्मली रख रखी है, अगर किसी डीलर पे होगी ना, इंजन बे आपको इतना साफ़ सुथरा मिलेगा, आपको लगेगा नई गाड़ी अभी अभी शोरूम से ही निकली है, ठीक है। <laughs> तो आपको तो यही लगेगा कि हाँ यार ये तो है। तो <clears throat> अब आप ना क्या करना है, आपको गाड़ी स्टार्ट करनी है, उसके बाद आपको ये इसमें से ये निकालना है, ऑयल लेवल चेक करना है, ठीक है? एंड फिर ये निकाल के साइड में रख देना है, अगर गाड़ी धुआँ मार रही है, नॉर्मल गाड़ी, गाड़ियाँ, ठीक है? तो अगर ये धुआँ फेंक रही है और आप रेस देते हो तो बिल्कुल धुआँ मार रही है, तो भाई देखो इंजन ऑयल गाड़ी पी रही है। आई टेन के साथ मेरे साथ यही हुआ था और उन लोगों ने मेरे को ये समझाया था कैसे चीज़ चेक करते हैं, कारीगर ने समझाया था कि अगर आपने ये निकाला और गाड़ी ऑयल फेंक रही है, ऊपर से काला धुआँ फेंक रही है, तो आपकी गाड़ी ऑयल पीने लग गई है, इंजन कमज़ोर हो गया, गाड़ी बहुत ज़्यादा चल गई है, अब इंजन में जान नहीं बची है, सीधी साफ बात, ठीक है। ये गाड़ी ज़्यादा टाइम नहीं चलेगी। एंड ये हो सकता है डीजल कार्स के लिए अलग हो सिस्टम। मेरे पास आई टेन भी पेट्रोल थी, उसकी लाइफ ख़त्म होने वाली थी। देखो मेरे साथ पता है ये चीज़ हो रखी है, जब मैं छोटा था तब मैं हमने एक आई टेन ली थी एंड उसमें थर्टी सेवन थाउजेंड वो किलोमीटर्स रन हो चुकी थी। उन्होंने मीटर बैक करके दिया था, वो लाख डेढ़ के अराउंड ही चल रखी थी, ठीक है। और वो चीज़ मुझे तब पता चली जब मैं गाड़ी चलाने लग गया। तब जब हमने ली थी तब कोई नहीं चलाता था गाड़ी, तो <clears throat> तब मैं भी बहुत छोटा था तो हमें नॉलेज नहीं थी। तो मेरे साथ ये हुआ, आप आगे से किसी के साथ ना हो तो ये सब चीज़ें आप चेक कर लिया करो। एंड अगर आपको और चीज़ें भी चेक करनी है तो आप थोड़ा गाड़ी को चला के देखो, आप गाड़ी को थोड़ा चला के देखो, अनवांटेड साउंड्स नहीं आनी चाहिए गाड़ी में, ठीक है। एंड आप इसका सर्विस रिकॉर्ड देखो, ढूंढो कहीं ना कहीं से कि अगर आपको मिल जाता है तो सही बात है, क्योंकि यार सर्विस रिकॉर्ड मिलना बहुत ज़्यादा वो है, क्योंकि उस पर पता लग जाता है कि गाड़ी कहाँ से कहाँ कब कब क्या क्या सिस्टम हुआ है गाड़ी के साथ, ठीक है। तो यही थी भाई कुछ आज की वीडियो, चीज़ें जो आपको देख लेनी चाहिए सेकेंड हैंड कार बाय करने से पहले। Thank you so much.